हाय फ्रेंड्स, दो हज़ार सत्रह ये साल मेरे लिए बहुत स्पेशल है। इस साल मैंने दस साल पूरे किए हैं अपनी प्रैक्टिस को। इन दस सालों में काफ़ी एक्सपीरियंसेस आए हैं, काफ़ी कुछ सीखा है अपने पेशेंट से। एक Doctor सिर्फ एक ट्रीटमेंट करने वाले या हीलर के बजाय बहुत कुछ दूसरे रोल्स भी अदा करता है। ज़रा सोचिए, रात के तीन बजे और अचानक से आपके पापा के चेस्ट में पेन होने लगता है। आप क्या करते हैं? सबसे पहले फ़ोन उठा के अपने Doctor को कॉल करते हैं। चाहे दिन में हो प्रॉब्लम हो, चाहे रात को प्रॉब्लम हो, हमें याद तो सिर्फ एक ही पर्सन आता है उस टाइम पे, वो है अपना Doctor. तो हम कॉल करते हैं Doctor को चौबीसों घंटे, Doctor का फ़ोन चौबीसों घंटे बजता रहता है। तो देखिए, एक Doctor इस कंडीशन में एक फायर ब्रिगेड वाले की तरह काम कर रहा है या नहीं? आग लग जाती है तो हम किसको कॉल करते हैं? फायर ब्रिगेड को। और हमेशा फायर ब्रिगेड वाला हमारे रेस्क्यू के लिए आ जाता है। उसी तरह से अगर आप देखें तो एक Doctor हमेशा आपके रेस्क्यू के लिए तैयार रहता है। सोल्जर एक वो व्यक्ति है जो हमेशा बैटलफील्ड पे, बॉर्डर पे लड़ता रहता है। उसी तरह से कुछ उसी तरह से एक Doctor भी दिन रात हो, कोई भी टाइम हो, कुछ भी परिस्थितियाँ हो, वो अपनी कर्मभूमि में, मतलब क्लिनिक में या फिर हॉस्पिटल में अपने पेशेंट्स को ट्रीट करता रहता है। वो हमेशा कोशिश करता है कि किस प्रकार अपने पेशेंट के लिए अच्छा कर सके, पेशेंट की लाइफ सेव कर सके। एक Doctor वो इंसान है जो अपनी लाइफ, अपने पर्सनल लाइफ सेक्रीफाइस करता है ताकि आपके फैमिली में खुशियाँ रहें, आपको ट्रीट कर सके। अपनी लाइफ का टाइम जो अपनी फैमिली को देना चाहिए वो आपकी फैमिली को देते हैं। Doctor ये शब्द लैटिन के सब शब्द से आया है, जिसका मतलब है डॉकेर। डॉकेर को का मतलब है कि टू टीच, मतलब पढ़ाने का काम जो करता है। ऐसा एक Doctor होता है जो आपको हमेशा पल पल आपको बताता रहता है कि क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए। ऑब्वियसली आज गूगल आ चुका है, बहुत सारे वेबसाइट्स आ चुके हैं, लेकिन जो ऑथेंटिक सोर्स ऑफ नॉलेज है, अगर आपको कभी भी लगता है तो there is no one who can beat the doctor. वो आपको हमेशा गाइड कर रहा है, वो आपको हमेशा प्रॉब्लम्स होने से बचा रहा है। So I feel a doctor is very much like a teacher as well. एक Doctor होता है जो उस पेशेंट को एक पेरेंट की तरह पेरेंट की तरह समझ के लेता है, उसको ट्रीट करता है, उसे समझाता है एग्जैक्टली क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए।
ऐसे बहुत से मेरे पास बुज़ुर्ग पेशेंट भी आते हैं जो भले बुज़ुर्ग होते हैं और मैं भले उनसे छोटा हूँ उम्र में, लेकिन वो ऐसे एक स्टेज पे पहुँच जाते हैं जहाँ पर उनको एक पेरेंट की तरह समझाना पड़ता है। बहुत सी ओल्ड लेडीज़ आती हैं, वो रोने लग जाती हैं, अपनी बीमारियों से परेशान, अपने घर के कुछ फैमिली प्रॉब्लम से परेशान, तो उनको लिटरली एक पेरेंट की तरह समझाना पड़ता है। तो मुझको लगता है कि एक doctor besides the role of doctor, एक पेरेंट का भी रोल अपने पेशेंट्स के लिए अदा करता है। ऑफन मेरे पास ऐसे पेशेंट्स आते हैं जिनको कुछ ऐसे प्रॉब्लम्स होते हैं जो सोसाइटी में वो किसी को नहीं बताते। इनफैक्ट प्रॉबेबली एक Doctor ही, वो पर्टिकुलर पेशेंट के अलावा एक Doctor ही वो पर्सन होता है जिनको ये प्रॉब्लम्स बताते। एक मेरा पेशेंट है, thirty thirty six thirty eight year old होगा। उसको ऐसा लगा था कि अभी थर्टी सिक्स की एज में अगर मेरा बाईपास हो चुका है तो अभी मैं कोई ज़्यादा जीने वाला नहीं हूँ, क्योंकि सर्टेन थिंग्स है वो अपनी वाइफ के साथ भी डिस्कस नहीं कर सकता। वाइफ को ये नहीं बता सकता था कि मुझको मरने का डर लगता है हमेशा, वाइफ ऑलरेडी स्ट्रेस्ड है, घर में बूढ़ी माँ है, उसको नहीं बता सकता था कि कैसे मुझको हमेशा मरने का डर लगता रहता है कि मैं कभी मर जाऊँगा, कभी रात को हार्ट अटैक आ जाएगा। ये इसी चीज़ से वो एक ऑब्सेस्ड हो गया था। So probably I would say कि एक Doctor एक फ्रेंड जैसा भी होता है, स्पेशली जब एक पेशेंट मायूस हो जाता है, डिप्रेस्ड हो जाता है, अपनी बीमारी से परेशान हो जाता है, तब उसको समझने वाला, अनफॉर्चुनेटली मैं कहूँगा कि बहुत बार फैमिली मेम्बर्स भी नहीं समझ लेते। वो जब Doctor के पास आता है तो Doctor उसको समझ लेता है और उसको एक सोल्यूशन देने की अपने पर ही कोशिश करता है। तो एक Doctor एक फ्रेंड का भी रोल अदा करता है। तो मैं एक ही कहूँगा कि Doctor भी इंसान है और आप रिस्पेक्ट या फिर ट्रस्ट ऑलवेज टू साइडेड होता है। एक मराठी में कहावत है, तुम्ही जर ग्राहक झालात तर Doctor दुकानदार होईल। मतलब अगर आप कस्टमर बन गए तो Doctor शॉपकीपर बन जाएगा। तुम्ही आधी माणूस बना तर Doctor देव माणूस बनेल। So I think this is a mutual give and take relationship जिसमें दोनों ने अपना अपना रोल अदा करना चाहिए। So let's work towards this particular beautiful relationship, ताकि आगे चल के एक अच्छा हेल्थ healthy relationship डेवलप हो सके और एक Doctor-Patient relationship अच्छा रहे और सोसाइटी को, डॉक्टर्स को, पेशेंट्स को, सभी को इसमें से फ़ायदा हो सके। Thank you.